नमस्कार, Chuglibaz में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कहा जाता है कि बुरा वक्त सभी पर आता है। कई फिल्मी सितारों को भी ऐसे दौर से गुजरना पड़ता है। लेकिन आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि कपूर खानदान के चिराग रणधीर कपूर भी इस तरह की गरीबी से गुजर चुके हैं। रणधीर कपूर, जिनके पिता और भाई फिल्मी दुनिया में बेहद कामयाब रहे, उन्हें भी ऐसा समय झेलना पड़ा। कुल 27 फिल्मों में काम कर चुके रणधीर कपूर को अपने पिता और भाइयों की तरह कामयाबी नहीं मिली। रणधीर कपूर ने एक्ट्रेस बबीता से शादी की। उनकी दो बेटियां करिश्मा और करीना हुई। बबीता ने कपूर खानदान की प्रथा के अनुसार शादी के बाद फिल्मों में काम करना छोड़ दिया। एक इंटरव्यू में रणधीर कपूर ने बताया कि उनका करियर कुछ खास नहीं चल रहा था। ऐसे में उन्हें तंगी का सामना करना पड़ा। एक वक्त तो ऐसा आ गया था जब उनके पास अपनी पत्नी की फरमाइश पूरी करने के लिए पैसे नहीं थे। यहाँ तक कि बेटियों यानी करिश्मा और करीना के स्कूल फीस और ट्यूशन फीस देने तक का पैसा उनके पास नहीं था। इस बारे में खुद रणधीर कपूर ने अपने इंटरव्यू में बताया और उन्होंने ये भी कहा था कि आजकल के एक्टर्स के लिए पैसे कमाना आसान हो गया है, लेकिन उनके दौर में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। रणधीर कपूर से उनकी पत्नी बबीता बाद में अलग हो गई थी। हालांकि दोनों ने कभी तलाक नहीं लिया और हाल ही में ये खबरें आई कि दोनों एक बार फिर कई सालों के बाद एक हो गए हैं और साथ रहना शुरू किया है उन्होंने। बाद में जब रणधीर कपूर की बड़ी बेटी करिश्मा ने फिल्मी दुनिया की ओर अपना कदम बढ़ाया तो उन्हें परिवार की नाराजगी झेलनी पड़ी, क्योंकि कपूर खानदान का एक ये नियम था कि उनके घर की बहू बेटियां जो हैं वो फिल्मी दुनिया में कभी काम नहीं करेंगी। बावजूद इसके करिश्मा ने अपना करियर बनाया फिल्मी दुनिया में और फिल्मी दुनिया में आने वाली कपूर खानदान की पहली लड़की हैं वो। और उसके बाद आई छोटी बेटी यानी कि करीना, और फिल्मी दुनिया में अपना नाम उन्होंने कमाया। करीना ने यह भी बताया कि वो पढ़ने के लिए खुद लोकल ट्रेन से आम लड़कियों की तरह सफ़र करती थी और इस तरह से उनकी ज़िंदगी चली। और उन्होंने ये भी बताया कि करिश्मा ने अपने करियर में काफ़ी मेहनत की और परिवार को काफ़ी सपोर्ट भी किया। तो आपका क्या सोचना है इस बारे में हमें ज़रूर बताइएगा और हम आपके लिए लाते रहेंगे बॉलीवुड से जुड़ी खबरें। नमस्कार।